Hello everyone, welcome to channel. So JAC ने अपना सिलेबस रिलीज कर दिया है और उसमें बताया गया है कि कौन से टॉपिक को पढ़ना है आपको और कौन से टॉपिक को नहीं पढ़ना है। लेकिन अभी भी कई स्टूडेंट को बहुत सारा डाउट है, अभी भी क्लियर नहीं हो पाया है कि किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे और उन्हें अपनी पढ़ाई किस तरीके से जारी रखनी चाहिए। इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए JAC ने एक और नोटिफिकेशन रिलीज किया गया किया है और उसमें JAC ने एकदम क्लियरली बताया है कि किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी कि कितने लॉन्ग टाइप आंसर होंगे, लॉन्ग टाइप का क्वेश्चन होगा वो पूछा जाएगा, कितने ऑब्जेक्टिव होंगे, कितने सब्जेक्टिव होंगे, शॉर्ट टाइप कैसे होंगे। हर एक तरीके के क्वेश्चन को एकदम डिटेल तरीके से, प्रॉपर तरीके से बताया गया है कि पूरे पेपर में किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आइए हम लोग एक एक करके बहुत आराम से, प्रॉपर तरीके से, एकदम क्लियर कट तरीके से सीखते हैं और देखते हैं कि किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिससे कि आप अपने प्रिपरेशन को एकदम सटीक दिशा में, एकदम प्रॉपर डायरेक्शन में डायरेक्ट कर पाएँ। तो जहाँ तक क्लास 10th का बात है, देखिए क्लास 10th में एमसीक्यू यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन और very short answer type question जो होंगे वो 30 आएंगे। इसमें एमसीक्यू और आप फिल इन द ब्लैंक्स भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। वेरी शॉर्ट टाइप भी 20 क्वेश्चन 20 मार्क्स के होंगे, तो अभी तक होगा total 50 question. Short answer type जो क्वेश्चन है वो भी 20 मार्क के और लॉन्ग आंसर टाइप जो होंगे वो भी 20 मार्क्स के ही होंगे। कई लोगों के मन में डाउट था कि क्या इंटरनल असेसमेंट या प्रैक्टिकल वाला जो नंबर था वो रहेगा, तो बिल्कुल इस बार भी हर एक सब्जेक्ट में 10-10 नंबर का इंटरनल असेसमेंट रहेगा और इस तरीके से टोटल परीक्षा जो होगा वो 90 नंबर का होगा, 90 मार्क्स का होगा और 10 नंबर इंटरनल असेसमेंट यानी कि प्रैक्टिकल के बेसिस पे आपको दिया जाएगा। इस तरीके से टोटल जो मार्क्स होगा वो 100 होगा। यहाँ पे ध्यान देने वाला बात ये है कि Hindi, English, Sanskrit, Urdu, math, social science, business studies and accountancy, इन सभी में पैटर्न जो होने वाला है बिल्कुल same exactly as it is रहने वाला है। लेकिन जहाँ तक बात साइंस का है, साइंस में थोड़ा सा वेरिएशन है। जहाँ बाकी विषयों में, जहाँ अदर सब्जेक्ट्स में MCQ plus VSA में टोटल 30 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, वहीं पे साइंस में 20 नंबर के ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब साइंस में 20 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे यानी कि 10 नंबर यहाँ पे कम हो रहा है। तो साइंस का जो इंटरनल असेसमेंट यानी कि प्रैक्टिकल होगा उसमें 10 नंबर बढ़ाया गया है, क्योंकि साइंस जो है वो प्रैक्टिकल बेस्ड चीज़ ही है, इसलिए इसके प्रैक्टिकल को ज़्यादा वेटेज दिया गया है यहाँ पर। यानी कि बाकी सभी विषयों में तीस नंबर का M C Q plus V S A, तीस नम, बीस नंबर का होगा very short type question, short type answer जो क्वेश्चन जो होंगे ट्वेंटी मार्क्स के, लॉन्ग टाइप फिर से ट्वेंटी और टेन नंबर इंटरनल असेसमेंट यानी कि प्रैक्टिकल, कुल मिलाकर के सौ नंबर। लेकिन बस विज्ञान में, साइंस में थोड़ा सा डिफरेंस रहेगा, यहाँ पे प्रैक्टिकल में बीस नंबर का क्वेश्चन होगा और M C Q plus V S A जो होगा वो ट्वेंटी मार्क्स का ही होगा। उम्मीद करते हैं कि आपको एकदम पूरा क्लियर कट प्रॉपर तरीके से समझ में आ गया होगा कि आपको तैयारी किस तरीके से रखनी है। यहाँ पे आपको ये देखना पड़ेगा कि लॉन्ग आंसर टाइप जो है हर एक विषय में बीस नंबर का ही आ रहा है, यानी कि जो छोटे क्वेश्चन बनते हैं शॉर्ट आंसर टाइप और M C Q one liners, इन सब पे ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि आपका जो परफॉर्मेंस है बहुत बेहतरीन लेवल में जाए तो आप इन सारी चीज़ों को फोकस में रखिए। और लॉन्ग आंसर टाइप में जो क्वेश्चन है लॉन्ग आंसर टाइप, उसका वेटेज बीस ही है, तो उस पर बहुत ज़्यादा फोकस नहीं करना है। हाँ, आना तो चाहिए ही, लेकिन हमको फोकस इस बार कहाँ करना पड़ेगा, ऑब्जेक्टिव में, वन लाइनर में और शॉर्ट टाइप में। आपको ध्यान यहाँ पे भी रखना पड़ेगा कि कौन से वैसे बड़े क्वेश्चन है जिसको ब्रेक करके दो पार्ट में किया जा सकता है, उसको शॉर्ट टाइप भी बनाया जा सकता है। उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। ठीक है, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thanks a lot, have a great day.